ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो मीन यानी कि पाइसेस के लिए अत्यंत विशेष है, क्योंकि वीडियो है आने वाले सप्ताह यानी कि 14 से 20 October 2024 के saptahik rashifal के बारे में। कैसा रहेगा आने वाला सप्ताह मीन के लिए? जो मेरा saptahik rashifal होता है वो प्रमुखतः चंद्रमा और उनकी गति पर आधारित होता है। चंद्रमा एक ऐसे ग्रह हैं जो बहुत तेज़ गति से भागते हैं और करीबन सवा दो से ढाई दिन में अपनी राशि बदल लेते हैं। बहुत स्वाभाविक है कि आ, अगर इतनी जल्दी वो राशि बदलेंगे तो जीवन पर उसका प्रभाव भी बहुत पड़ेगा। चंद्रमा मन के कारक होते हैं, डे टू डे एक्टिविटीज़ पर बहुत प्रभाव होता है, क्योंकि वो जिस भी भाव में जाते हैं ना उसको बहुत एक्टिवेट कर देते हैं। उस भाव के कारक कारकत्वों को, उस राशि के कारकत्वों को, ग्रहों के साथ जो उनका युति होती है, इससे saptahik rashifal की विशेषता बढ़ जाती है, ताकि किस प्रकार से आप अपने आने वाले सप्ताह को प्लान आउट करें ज्योतिष के माध्यम से गाइडेंस लेते हुए। यदि आपकी लग्न राशि मीन है या आपकी चंद्र राशि मीन है, दोनों ही गाइडेंस के लिए इस राशिफल को अवश्य देख सकते हैं। आ, पुनः समझाने का प्रयास करूंगा कि टेक्निकली पॉसिबल नहीं है कि आप बोलें कि मेरी लग्न राशि मीन है तो अलग राशिफल बने, चंद्र राशि मीन है तो अलग राशिफल बने, नहीं। जहाँ से आपको ज़्यादा रिलेट करता है वहाँ से देखिए, अलग अलग राशिफल नहीं बन सकते। टेक्निकली ये ऐसा ही, जैसा मैंने कहा, यही प्रभाव होता है। मेरा व्यक्तिगत मत है कि अगर आपको लग्न राशि ज्ञात है तो वहीं से देखिए, नहीं पता तो चंद्र राशि से ऑब्जर्व कर सकते हैं, या जैसा मैंने कहा जहाँ से ज़्यादा सूट करता है। शुरू करते हैं। चंद्रमा बारहवें घर में रहेंगे चौदह तारीख को और पंद्रह तारीख शाम के चार तक यहीं पर रहेंगे। बारहवें घर के चंद्रमा कोई बहुत अच्छा प्रभाव तो नहीं देते। अच्छी चीज़ है कि बारहवें घर के स्वामी के साथ हैं। चंद्रमा लक्ष्मी स्थान के स्वामी हैं और शनि लाभ स्थान के स्वामी हैं और बैठे हैं बारहवें घर में, यानी कि विदेश से पैसा काफ़ी आ सकता है, लेकिन चिंताएं रहेंगी, सेहत पर बुरा प्रभाव पड़ेगा, स्पेशली मानसिक सेहत पर बुरा प्रभाव पड़ सकता है। विषदोष बन रहा है तो इनसिक्योरिटीज़ रहेंगी, कभी कभी चिंताएं बहुत रहेंगी और इन चिंताओं के कारण कुछ गलत निर्णय लेने के भी योग बन जाते हैं, तो थोड़ा सा केयरफुल रहेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। आ, मंग गुरु से केंद्र में है, यानी कि गजकेसरी योग बना और गुरु लग्नेश है तो साहस रहेगा। आ, बस मैं ये कहूँगा कि कोई अचानक से बड़ा निर्णय मत लीजिएगा, पैसा मत लगाइएगा और चिंताओं से अपने आप को दूर रखेंगे तो अच्छा रहेगा। नवांश कुंडली बता रही है कि ओवर थिंकिंग बहुत होगी। दशांश कुंडली कार्य क्षेत्र में पुरानी गलतियां दोहराएंगे तो बुरा होगा, लग रहा है कि दोहरा सकते हैं बिजनेस के हिसाब से।
बहुत अच्छा टाइम है, कुछ नया हो सकता है, कुछ नया करने का मौका मिलेगा, अच्छा समय है। लव लाइफ ठीक है, नया रिलेशनशिप भी स्टार्ट हो सकता है, फिजिकल इंटीमेसी रहेगी, आ, लेकिन बस एक ही चीज़ दिख रही है, ट्रस्ट इश्यूज। वैवाहिक जीवन एक दूसरे को समझने का प्रयास कीजिए। यही प्रॉब्लम दिख रही है कि समझ ही नहीं पा रहे, ना ही समझना चाह रहे हैं। स्टूडेंट्स के हिसाब से आपको दोबारा सोचना पड़ेगा अपने तौर तरीकों को। गलतियां हो रही हैं बहुत, सही नहीं है प्लानिंग, सही नहीं है तौर तरीके, सही नहीं है आपके, आपकी दिनचर्या, काम कीजिएगा। लव लाइफ सॉरी सेहत, सेहत के हिसाब से आपको स्लीप डिसऑर्डर, नसों के रोग और पेट के रोग तंग करेंगे। आ, आपको ब्लड डिसऑर्डर्स भी अगर कोई है तो दिक्कत होगी। सर्वाष्टक में आपका लग्न बलि है, ठीक है। हफ्ते की शुरुआत कुछ चेंज के साथ होगी, यानी कि जो आप चेंज लाना चाह रहे थे ना उसके बारे में आगे बढ़ पाएंगे। पंद्रह तारीख शाम के चार बजे चंद्रमा आ जाएंगे लग्न भाव में और सत्रह तारीख शाम के पाँच तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का लग्न भाव में आना अच्छा ही होता है आपके लिए। त्रिकोण के स्वामी है तो लग्न में आएंगे तो राजयोग बनेगा। राहु के साथ है तो ग्रहण दोष तो लगता है, लेकिन राहु ना चंद्रमा के ऊपर एक प्रभाव अच्छा देता है कि इंट्यूशन बढ़ती है और दूसरा व्यक्ति की सोच बहुत बड़ी हो जाती है। क्योंकि पंचमेश है तो आइडियाज़ बहुत आएंगे। बस ध्यान ये देना है कि ये पूर्णिमा युक्त चंद्रमा है, यानी कि पूर्णिमा योग है, तो ये चंद्रमा वैसे ही स्ट्रांग है, पक्षबली है। इसी कारण से ना जब राहु का उनको साथ मिलेगा तो आप अपने थॉट्स पर कंट्रोल नहीं कर पाएंगे। तो थोड़ा सा नियमित और संयमित रहेंगे तो अच्छा है। आइडियाज़ बहुत आएंगे, लेकिन उसमें से कई आइडियाज़ अनप्रैक्टिकल भी होंगे, लालच भी होगा और सोचने समझने की क्षमता कभी-कभी प्रभावित हो जाती है राहु के कारण। राहु क्या ना भ्रम है, राहु आपको ये विश्वास दिलाएंगे कि हाँ ये करोगे तो अच्छा है, बल्कि वो चीज़ गलत होगी, लेकिन वो राहु का प्रभाव होता है कभी-कभी। अधिकतम लोग जो शेयर मार्केट आदि में और इन सब स्पेकुलेटिव मार्केट्स में पैसा डुबाते हैं ना, उनमें वहाँ पे राहु का प्रभाव होता है, क्योंकि पहले वो जिताएंगे आपको, लेकिन वही राहु ना लालच है, वही राहु राहु माया है। फिर वो लोग पहले जीतते हैं, फिर उसके बाद बड़ा अमाउंट हारते हैं। तो ये सब राहु का खेल होता है। तो यहाँ पर कुछ अलग एकदम बड़ा सा अलग सा करने से बचिएगा, लेकिन समय ठीक ठाक है, विदेश से लाभ हो सकता है। आ, क्योंकि सूर्य का प्रभाव जो छठे घर के स्वामी को लीगल कार्य टक रहते पूर्ण हो सकते हैं। नवांश कुंडली बता रही है पॉजिटिविटी रखिएगा, सब अच्छा होगा। दशांश कुंडली कार्य क्षेत्र में पेशेंटली चीज़ों को हैंडल करना है। बिजनेस ठीक है सब कुछ, लेकिन मैंने अभी कहा ना कुछ अलग नहीं करना, जैसा चल रहा है चलने दीजिए। लव लाइफ आगे बढ़ने का समय है, अगर लंबा रिलेशनशिप हो चुका है तो विवाह के बारे में सोचने के लिए अच्छा टाइम है। स्टूडेंट्स और वैवाहिक जीवन बहुत अच्छा टाइम है। चीज़ें अगर ख़राब चल रही थी ना, ठीक करने का मौका मिलेगा। स्टूडेंट्स, हफ्ते के शुरुआती भाग से चीज़ें अच्छी होंगी, अपने आप को सुधारने का, ठीक करने का मौका मिलेगा। सेहत के हिसाब से जिनको हृदय संबंधित रोग है ध्यान दें। रक्त विकार तंग करेंगे, स्लीप डिसऑर्डर रहेंगे अभी भी, और चिंताएं, एंग्जाइटी बहुत रहेगी। सर्वाष्टक में लग्न ही अत्यंत बली है। थोड़ा सा ना अपने ऊपर संयम रखिएगा। यहाँ पे बहुत मन करेगा कुछ अलग अलग करने का, नहीं करना। लग्न में, सॉरी, दूसरे घर में आ जाएंगे चंद्रमा, यानी कि मेष में, 17 October शाम के 5 बजे। इसी टाइम पे सूर्य का गोचर भी हुआ इसी दिन। तो ये पूर्णिमा योग ना एक्सटेंड हो गया, सूर्य का प्रभाव है तो पूर्णिमा योग बना है। ये पूर्णिमा तिथि की बात नहीं कर रहा, जो पंचांग की तिथि होती है, ये पूर्णिमा योग की बात कर रहा हूँ। तो चंद्रमा दूसरे घर में है, लक्ष्मी स्थान के स्वामी है और छठे घर के स्वामी सूर्य अष्टम से बैठकर देख रहे हैं। तो एक प्रकार से ये धन का योग आपका बहुत स्ट्रांग हो गया। आ, कुंडली में कुछ भाव होते हैं जिनको पनफरा स्थान कहते हैं, 2 5 8 11। यहाँ पे 2 5 8 11 का कनेक्शन है। कैसे? दूसरे घर में चंद्रमा बैठे हैं, पांचवें घर के स्वामी है चंद्रमा, आठवें घर में बैठकर सूर्य देख रहे हैं, बुध भी देख रहे हैं, तो आठवें घर का कनेक्शन, और ग्यारहवें घर के स्वामी शनि भी देख रहे हैं, तो पनफरा स्थान। तो ये जो हफ्ते का अंतिम भाग से पहले का भाग होगा ना, यहाँ पे बहुत बड़ा धन का लाभ हो सकता है, अच्छा है। लेकिन शनि की दृष्टि है और सूर्य की दृष्टि है। अब यहाँ पे चंद्रमा ना फंस गए हैं, क्योंकि सूर्य की दृष्टि है अपनी उच्च की राशि पर और शनि की दृष्टि अपनी नीच की राशि पर। तो वाणी पर नियंत्रण, गुस्से पर नियंत्रण, वाणी के द्वारा गुस्से पर नियंत्रण, यानी कि वाणी के द्वारा उग्रता नहीं झलकनी चाहिए। और बड़ा इन्वेस्टमेंट इससे भी बचेगा यहाँ पर, अदरवाइज ठीक ही है समय। बुध का प्रभाव भी कभी कभी कंफ्यूजन क्रिएट करता है, तो बुध की दृष्टि भी है तो कंफ्यूजन भी हो सकती है। नवांश कुंडली, यहाँ पे ना ना बोलना सीखिएगा, अगर ना नहीं यहाँ पे बोल पाए ना प्रॉब्लम होगी। दशांश कुंडली कार्य क्षेत्र में ठीक है, एक नई उम्मीद जागेगी। जॉब चेंज करना चाह रहे हैं, समय अच्छा है। बिजनेस थोड़ा सौम्यता रखिएगा व्यवहार में, सब ठीक है। रिस्क नहीं लेने, लेकिन लव लाइफ कंटेंटमेंट रखिए। आप बहुत एक्सपेक्टेशन रख के बैठे हुए हैं। वैवाहिक जीवन कुछ अलग कीजिए, कुछ नया कीजिए। बोरिंगनेस दिख रही है। स्टूडेंट्स, आप ना आपको अपने बंधनों से निकलना पड़ेगा, मानसिक बंधनों से, क्योंकि उन्होंने आपको पूरा जकड़ के रख लिया है। सेहत के अनुसार खाने के कारण प्रॉब्लम होगी, दांतों आंखों के रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका लग्न फिर से बली है। ये हफ्ते का जो ये भाग यहाँ पे पैसा आएगा तो लेकिन पैसा कहीं पे लगाने से बचिएगा। 19 October शाम के 6 बजे चंद्रमा आ जाएंगे आपके तीसरे घर में, यानी कि वृषभ में, और सप्ताह के अंत तक यहीं पर रहेंगे। चंद्रमा का तीसरे भाव में आना अच्छा होता है। आपके पंचमेश हैं अपने से 11वें घर में, पैसा भी आएगा, पैसे कमाने के आइडियाज़ भी आएंगे। लग्नेश के साथ बैठ के जो वक्री हो गए हैं और स्ट्रांग हो गए हैं, यानी कि स्ट्रेंथ मिलेगी। हफ्ते के अंत में उत्साह भी रहेगा, भाग्य का साथ भी मिलेगा, क्योंकि भाग्य स्थान में बैठकर शुक्र देख रहे हैं।
तो एक प्रकार से हफ्ते का अंतिम भाग सबसे अच्छा, सबसे श्रेष्ठ, सबसे विशेष रहेगा। जो कार्य अटक रहे थे, जो मैंने बोला था अपने आप को थाम के रखिएगा, हफ्ते के अंतिम भाग में उन निर्णयों को ले सकते हैं, आगे बढ़ सकते हैं, रिस्क भी ले सकते हैं। हफ्ते का अंतिम भाग अति विशेष है, यात्रा के योग भी हैं और जीवन की यात्रा भी आपकी आगे बढ़ेगी। अच्छा समय दिख रहा है। नवांश कुंडली बता रही है कि थोड़ा सा शांत रहेगा और जो है उसको एंजॉय कीजिएगा। दशांश कुंडली कार्य क्षेत्र में सब ठीक है, बस एक ही प्रॉब्लम है, स्टेबिलिटी और कॉन्टिन्यूटी नहीं है। यहाँ पर उस पर काम करना पड़ेगा, नहीं कर पाए तो दिक्कत होगी। बिजनेस बहुत अच्छा टाइम है, भाग्य का साथ मिलेगा। लव लाइफ थोड़ा सा सौम्यता रखिएगा, एक फ्रेंडली एटमॉस्फेयर रखिए, एक दूसरे को एक फ्रेंड की तरह ट्रीट कीजिएगा। वैवाहिक जीवन यहाँ पे ना अपने लाइफ पार्टनर की कमियाँ मत गिनाइएगा। कभी कभी होता है ना हमारा वो मोड एक्टिवेट हो जाता है कि हम एक दूसरे की कमियाँ या दूसरे व्यक्ति की कमियाँ दिखाना शुरू कर देते हैं। ये मत कीजिएगा। स्टूडेंट्स आप बहुत रिएक्टिव हो जाएंगे इस टाइम पे ना, यहाँ पे रिएक्टिव हुए तो दिक्कत होगी। सेहत के अनुसार आपको गले के रोग, चेस्ट की प्रॉब्लम, इंडाइजेशन, लिवर के रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका लग्न बलि है, ये हफ्ता पूरा ही लग्न बलि है आपका, यानी कि कुछ बड़ा करना है ना तो इस हफ्ते से अच्छा टाइम नहीं मिलेगा। उपाय के स्वरूप में शिव चालीसा, गौरी चालीसा एक एक बार पाठ कीजिएगा और ओम शंकराय नमः मंत्र का 27 बार जाप करके महादेव को मिष्ठान का भोग लगाइएगा। आशा करता हूँ कि वीडियो काम आएगी। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।